नमस्कार साथियों, आपका स्वागत है आपके YouTube channel Trade with Ronik. चलिए दोस्तों शुरुआत करते हैं। जैसे कि अपने क्वार्टर फोर रिजल्ट की सीरीज चल रही है तो उसके अंदर आज BurnpurCementLtd और क्वार्टर फोर का रिजल्ट आज ही है। रिजल्ट कैसा आ रहा, आगे trading सेशन कैसे रहने वाला है, इन सब के बारे में बात करने से पहले अगर अभी तक आपने अपना चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को बजाना बिल्कुल ना भूलिए। तो देखिए आज है तेईस मई और रात के दस बज के तीस मिनट और मार्केट ऑफ हो जाएगा। कल मार्केट ओपन होगा तो बीसीएल के अंदर आपको गिरावट मिलेगी, गिरावट की वजह से क्वार्टर फोर का रिजल्ट। देखिए कंपनी के ऊपर मैंने भी अब पहले कॉल दिया, एक PennyShare है कंपनी प्रॉपर, क्योंकि काफ़ी लोगों का कमेंट रहता है कि PennyShare के ऊपर वीडियो बनाइए। देखिए जब कोई कंपनी की PennyShare जरूरी नहीं है कि वो लोअर रेट पे ट्रेड कर रहा हो। PennyShare एक कंपनी है वो से जो कर्जे में होती है और डे बाय डे उनका रिजल्ट खराब होता जाता है, डे बाय डे कंपनी को लॉस होता है, तो भी वो शेयर PennyShare में चले जाते होते हैं। बट आप लोग क्या करते हैं, आप लोग शेयरों की एनालाइज नहीं करते और इन्वेस्ट कर देते हैं PennyShare समझ के कि आगे चल के ये अच्छा रिटर्न देगा आपको। बट वहीं क्या होता है कि वो शेयर थोड़े दिन तो अच्छा चलता है, फिर उसके बाद डाउनफॉल देखने, देखने को मिलता है, जिससे क्या होता है आपका पैसा वहाँ stock हो चुका होता है। बट बीसीएल के अंदर क्या है, बीसीएल का जो लास्ट क्वार्टर थ्री का रिजल्ट है वो अच्छा है, तो वहाँ से तेजी दिखाई थी। बट अब जो क्वार्टर फोर रिजल्ट है यहाँ से खराब आया तो एक गिरावट दिखाएगा। देखिए बर्नपुर सीमेंट, सीमेंट के कंपनी के नाम से समझ आया कंपनी किस सेगमेंट की है, तो आपको थोड़ी देर में एक्सप्लेन करता हूँ कंपनी का क्वार्टर फोर रिजल्ट कैसा रहा। तो प्लीज़ वीडियो को पूरा देखिए, वीडियो को लाइक करना बिल्कुल ना भूलिए। तो हम बात करें बर्नपुर सीमेंट की। देखिए आज के दिन इसका क्वार्टर फोर का रिजल्ट आया, देख सकते हैं तेईस मई दो हज़ार पाँच। तो किसी भी तरह कोई डिविडेंड डील तो है नहीं और इनके अर्निंग्स है लैक्स के अंदर, तो समझते हैं इसका क्वार्टर फोर का रिजल्ट कैसा रहा। तो Burnpur cement limited NSE BSE दोनों पर रजिस्टर्ड है कंपनी। तो आज की डेट में मार्केट कैप है पचास करोड़ रुपए का, stock आर ओ सी इसका चल रहा है three point twenty seven percent का, बुक वैल्यू इसकी माइनस में बत्तीस रुपये आठ पैसे की है, डिविडेंड कंपनी नहीं दे रहा, फेस वैल्यू इसका दस रुपये का है। अब देखिए इसमें सारे तो नेगेटिव पॉइंट है, कोई पॉजिटिव पॉइंट देखने को नहीं मिल रहा है। बट अब देखिए इसको क्वार्टर फोर के रिजल्ट की बात करते हैं, इस क्वार्टर में सेल हुई है अड़तालीस करोड़ और ऑपरेशन प्रॉफिट निकल गया तीन करोड़ और नेट प्रॉफिट इनका हुआ माइनस में सत्रह करोड़, अर्निंग पर शेयर गया माइनस में वन पॉइंट नाइन्टी सेवन। तो लास्ट क्वार्टर सेल थी छत्तीस करोड़, बढ़ के हुए अड़तालीस करोड़ और लास्ट क्वार्टर कंपनी घाटे में थी माइनस में तैंतीस करोड़, वो बढ़ के हुआ पॉजिटिव में तीन करोड़। साथ ही साथ नेट प्रॉफिट घाटे में थी माइनस में पाँच करोड़ था, वो बढ़ के हुआ माइनस में सत्रह करोड़ और अर्निंग पर शेयर भी माइनस में जीरो पॉइंट तिरसठ था, वो बढ़ के हुआ जीरो पॉइंट सत्तान, सॉरी वन पॉइंट सत्तानवे। यानी कि जो आप सेल देख रहे हैं, सेल में तो इजाफा है क्वार्टर क्वार्टर बाई, तो ऑपरेशन प्रॉफिट जो घाटे में था तैंतीस करोड़ बढ़ के पॉजिटिव में पहुंच गया। साथ ही साथ जो नेट प्रॉफिट था कंपनी को लाइबिलिटी है वो कर्जा भी कम किया होगा, तो नेट प्रॉफिट था लास्ट क्वार्टर तो माइनस में था पाँच करोड़, बढ़ के हुआ माइनस में सत्रह करोड़। साथ ही साथ अर्निंग पर शेयर भी देखेंगे आप जीरो पॉइंट तिरसठ माइनस में था, वो बढ़ के हुआ एक पॉइंट सत्तानवे माइनस में। तो ये देखिए यहाँ पे मिला जुला देखने को मिल रहा है कि सेल में तो बढ़ा था, बट वहीं ऑपरेशन प्रॉफिट और नेट प्रॉफिट में जो घटा देखने को घाटा हुआ बढ़ के वो देखने दिखाने लायक हो रहा है इस टाइम पे। अब लास्ट ईयर से कंपेयर मार्च दो हज़ार इक्कीस तो लास्ट ईयर सेल तिरालीस करोड़, वो बढ़ के हुई अड़तालीस करोड़, और यहाँ पे ऑपरेशन प्रॉफिट एक करोड़ था, वो बढ़ के हुआ तैंतीस करोड़। तो ईयर ईयर बाई सेल में और ऑपरेशन प्रॉफिट में बड़ा देखने को मिल रही है। अब देखेंगे हमारे को तो लास्ट ईयर नेट प्रॉफिट था माइनस में सोलह करोड़, वो बढ़ के हुआ माइनस में सत्रह करोड़, यानी माइनस में एक करोड़ का घाटा अभी भी ईयर बाई नेट प्रॉफिट के अंदर। अर्निंग पर शेयर भी लास्ट ईयर माइनस में वन पॉइंट चौरासी था, वो बढ़ के हुआ है माइनस में वन पॉइंट नाइन्टी सेवन। तो ये बड़ा देखने को मिल रही है हमारे को। तो अब देखिए यहाँ पे क्या चीज़ देखने को मिली, जो सेल है, सेल में तो इजाफा देखने को मिल रहा है। कंपनी की performance day by day company की जो है रेवेन्यू जनरेट कर रही है, यानी कि कंपनी आगे चल के और अच्छा रेवेन्यू जनरेट कर रही है तो कंपनी धीरे धीरे अच्छे खासा रिटर्न कमा सकती है और अच्छा खासा कंपनी मुनाफे में आएगी। जिस तरह से काफ़ी टाइम से अर्निंग ऑपरेशन प्रॉफिट घाटे में जा रहा था वो प्रॉफिट में आया। देखिए रिजल्ट जो है ये रही भाई एक परसेंट डाउनफॉल देखने को मिला, बट सेल में इजाफा देखने को मिला। तो ये रही भाई प्रॉफिट में ये company, but quarter quarter wise sale में बढ़ाते हैं, वहीं जो नेट प्रॉफिट है उसमें घटा देखने को मिली है। तो अब इसमें थोड़ी देर में समझाऊंगा आपको करना क्या है। अब देखिए इसका शेयर होल्डिंग पैटर्न देखते हैं। तो मार्च 2022 के अंदर शेयर होल्डिंग सेम है, प्रमोटर के पब्लिक की सेम होल्डिंग है सत्ताईस पॉइंट सत्तानवे और बहत्तर पॉइंट तिरालीस, बाकी सेम है, कोई इसमें कोई फेरबदल है नहीं। तो देखिए रिजल्ट आने से पहले शेयर के अंदर कैसा मूवमेंट था वो समझता आज के दिन। तो रिजल्ट आने से पहले BurnpurCementLtd आज के दिन वन वन पॉइंट सत्तर परसेंट की तेजी लगा के बंद हुआ। आज ही ओपन होता पचानवे पाँच रुपये पचानवे पैसे पे, हाई मारा इसने छः रुपये पंद्रह पैसे का, लो मारा इसने पाँच रुपये पचासी पैसे का, फिफ्टी टू हाई इसका आठ रुपये पचास पैसे का, फिफ्टी टू इसका दो रुपये का। अब देखेंगे पाँच दिन के अंदर इतना साढ़े छः परसेंट गिर चुका है, वन मंथ के अंदर ये साढ़े छः परसेंट गिरावट दिखा चुका है, सिक्स मंथ के अंदर अभी तक इसने आपको अट्ठानवे परसेंट के रिटर्न दे चुका है, यानी छः महीने भी पहले आपने अपने पोर्टफोलियो में ऐड किया होगा तो आज के दिन भी इसे आज आप भी तक आज तक ये आपको अट्ठानवे परसेंट रिटर्न दे चुका है। ईयर टू डेट के अंदर तो इसने छः साढ़े छः परसेंट के रिटर्न दे चुका है। अब देखिए रिजल्ट तो मिला जुला, रिजल्ट ज़्यादा खराब भी ना रहा, अच्छा, बट कंपनी के जो सेल में ग्रोथ देखने को वो अच्छी खासी देखने को मिली है। अब आपको क्या देखना हो, कल के दिन इसमें गिरावट होगी। अगर ये देखिए पाँच रुपये सत्ताईस पैसे के लेवल को होल्ड कर जाता है, यानी पाँच रुपये तीस पैसे के आसपास होल्ड कर जाता है, तो यहाँ से रिबाउंड के पूरे पूरे चांस है। अगर वहाँ से होल्ड नहीं करता तो जल्दी फिर इसमें लोअर सर्किट लगेंगे और आपको तीन रुपये तक के लेवल देखने को मिलेंगे। या तो ये आपको छः रुपये के ऊपर क्लोज करे तो, तो आप इसमें फ्रेश बाइंग करना।
अगर ये नीचे गिरता है और पाँच रुपये तीस पैसे के लेवल को होल्ड करता है तो आप इसमें जब तक उसके ऊपर क्लोज नहीं होता एक दो trading से, जब तक इसमें फ्रेश बाइंग बिल्कुल नहीं करेगा, नहीं तो फिर ये आपको तीन रुपये के आसपास ट्रेड करता रहेगा जब इसमें आप फ्रेश एंट्री कर सकते हैं। क्योंकि सेल में तो बढ़ा था बट जो घाटा हुआ है ईयर ईयर वाइज जो बड़ा बड़े घाटे के अंदर और ऑपरेशन प्रॉफिट में पॉजिटिव गया है, वो ऑपरेशन प्रॉफिट अच्छा गया है, तो यहाँ पे इंपैक्ट देखने को मिलेगा। अभी आपको क्या करना है, वेट एंड वॉच रखना है। जो छः रुपये के ऊपर क्लोज नहीं होता जब तक आप इसमें फ्रेश बाइंग बिल्कुल मत करिएगा, और नीचे के जब तक पाँच रुपये तीस पैसे का लेवल होल्डिंग करता हूँ तब भी आपको फ्रेश बाइंग, जब उसमें फ्रेश बाइंग कर सकते हैं। बट आप मुझे लगता है अगर ये पाँच रुपये तीस पैसे का लेवल ब्रेक करेगा तो वहाँ से ये गिरावट और दिखाया है, क्योंकि आप देख सकते हैं यहाँ पे चार्ट पे अपर सर्किट रैली यहाँ पे कोई सपोर्ट देखने को नहीं मिल रहा, बस पाँच रुपये तीस पैसे पे सपोर्ट है। अगर वो ब्रेक करता तो वे जल्दी आपको तीन रुपये से लेकर साढ़े तीन रुपये के बीच में ट्रेड करता रहेगा, फिर इसमें आप फ्रेश एंट्री कर सकते हैं। ऊपर के लेवल पे आप छः रुपये के ऊपर क्लोज होगा जब इसमें फ्रेश एंट्री कर सकते हैं। अभी के लिए आपको अवॉइड करना, अगर आपके पास हो तो होल्ड रखिए और पेशेंस साथ बने रहिए। I hope ये वीडियो आपकी यूजफुल है, तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर फॉरवर्ड करना बिल्कुल ना भूलें। Thank you so much for watching this video.